बीजेपी में जो बगावत होने जा रही है उस बगावत की कल्पना से माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की चूल हिल गई है। बीजेपी आरएसएस का मैं सरा करवाने वाला हूं, तो आपको काहे मेरी लग रही है? हम पंडित राहुल गांधी बोल रहे हैं या क्या बोल रहे हैं, वो हमारी मर्जी है। और गौतम ADANI का की खिलाफत करने वाली अखिल भारतीय CONGRESS पार्टी के नेताओं को नरेंद्र दामोदर दास MODI और राजा बाबू या मोहन भागवत या अमित शाह जी, ये तमाम लोग जो है प्रताड़ित करेंगे। आंदोलन की लड़ाई लड़ रहे। तो इस देश में एक आरएसएस संस्था थी, उन्नीस सौ पच्चीस में बनी। वो जानते हैं क्या कर रही थी? अंग्रेजों की चाटुकारिता और दलाली कर रही थी। तो इनकी ईडी, सीबीआई और जो है एनआईए, ये सब क्या घख मारने घास चरने गए थे?
तभी तो
जो उसका नाश कर रहे हैं, विनाश कर रहे हैं। जितने भ्रष्टाचारी हैं भाई, ये वो जानते हैं, बंदर नहीं जानते, हम हम करता है। तो जो इनके झांसे में आ गया, इनकी पार्टी में समाहित हो गया। आज जो नहीं आया भाई जेल चले जाओ। जैसे ठाकुर SANJAY SINGH, जनता के बीच इस बार जानते हैं जितना बांटना है बांट, जनता पैसों ले लेगी, शराबो पी लेगी और मिठाई भी खा लेगी, वोट बीजेपी को नहीं देगी।
मतलब मतलब
गाएंगे गाना भाजपा नेता, नेता, नेता नहीं नेता, गाएंगे गाना कि भरतपुर लूट गई वो मोरी अम्मा। अभी तो कह रहे हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया गुजरात के दामाद, गुजरात से एक राजघराने का दामाद होंगे, इन्होंने तो पूरे गुजरात का दामाद बना दिया। इस देश की जनता इस देश के राजा बाबू से पनाह मांगना चाहती है। राजा बाबू में सब समाहित, हाँ, उसमें ये अनपढ़ जाहिल नहीं कहने क्या होता। तो कृपया पढ़े लिखे ईमानदार को ही अपना पीएम चुना।
नमस्कार, मैं नूरजहाँ और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से पांच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं और साथ ही में, अ, लोकसभा के चुनाव भी नज़दीक हैं, तो इसी को लेकर हम, अ, इनसे बातचीत करेंगे।
जितने भ्रष्टाचारी हैं भाई, ये वो जानते हैं, बंदर नहीं जानते, हम हम करता है।
हाँ। हाँ।
तो जो इनके झांसे में आ गया, इनकी पार्टी में समाहित हो गया।
हाँ।
आज जो नहीं आया भाई जेल चले जाओ।
हाँ।
जैसे ठाकुर SANJAY SINGH,
हाँ। शराब घोटाले में गए हैं वो तो, मनीष सिसोदिया भी हैं उनसे पहले।
तो केसीआर की लड़की काहे बाहर है?
हाँ।
सौदा तो वही करवाई है ना, ईडी सीबीआई का कहना मेरा नहीं।
हाँ। हाँ।
तो चूंकि अब इनकी जो साख गिर रही है, तीन दिसंबर के बाद
हाँ। हाँ।
बीजेपी में जो बगावत होने जा रही है, उस बगावत की कल्पना से माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की चूल हिल गई है।
हाँ। हम्म। हाँ।
चूंकि ये ममता बनर्जी, नीतीश जी, INDIA गठबंधन के तमाम नेताओं के वहां सुबह शाम फोन कर रहे हैं कि अरे क्या रखा है पंडित राहुल गांधी में, हमारे खेमे में आ जाइए।
हाँ। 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 हाँ।
अभी चिरौरी मिनती करना शुरू कर दिए हैं।
हाँ, आप कह रहे हैं कि तमाम गठबंधन वालों को बुलाने की बात कही जा रही है, लेकिन कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री कहते हैं कि राजस्थान की लाल डायरी मिली है CONGRESS पार्टी की, उसके बाद तो ईडी सीबीआई पहुंच जा रही है, फिर क्या करेंगे?
हाँ। तो लाल डायरी, लाल डायरी में लिखा है, जानते हैं भयभीत क्यों हुए हैं, ईडी क्यों भेजे हैं?
हाँ, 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 हाँ,
लाल डायरी में लिखा है कि CONGRESS वहाँ रिपीट कर रही है, पुनः आ रही है सरकार में।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
अब उसीलिए परेशान है कहीं ईडी सीबीआई भेज करके इन लोगों को परेशान किया जाए।
बी बी बीजेपी कह रही है पाँच साल में राजस्थान का सारा पैसा खा गए CONGRESS के नेता।
अच्छा खा गए तो इनकी ईडी सीबीआई और जो है एनआईए ये सब क्या घख मारने घास चरने गए थे?
हाँ। तभी तो ईडी सीबीआई लगी है अब।
नहीं नहीं, पूछ रहा हूँ कि घास चरने गए थे।
हाँ।
आप बता दीजिए, ये घास चरने गए थे।
हाँ। तो चुनाव के टाइम पे ही ईडी सीबीआई क्यों लगती है ये बताइए।
इसलिए लगती है कि ये जो इनके शराब और पैसे बंटते हैं, पैकेट बंटते हैं जनता के बीच, इस बार जानते हैं जितना बांटना है बांटे, जनता पैसों ले लेगी, शराबों पी लेगी और मिठाई भी खा लेगी, वोट बीजेपी को नहीं देगी।
हाँ हाँ हाँ। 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 मतलब मतलब यही है कि जनता को शराब पिलाओ बेच लो खरीद लो यही है जनता के लिए क्या?
ये बीजेपी ये बीजेपी ही काम कर रही है, इसीलिए तो साढ़े नौ साल में मैं वो अभी ना ओ हो अभी मैं कोतवाल रहूं या जज रहूं, न्याय मैं दूंगा कि आप देंगे।
विकास नहीं है जनता का। हाँ बीजेपी के कौन से विधायक मंत्री पे ईडी सीबीआई लग रही है? लग तो विपक्ष के तमाम नेताओं पर रही है ना। हाँ
तो वही स्थिति है कि गुजरात में पंडित राहुल गांधी को जिस तरह से इन्होंने प्रताड़ित करना था, वहाँ पे पूरा पावर लगा करके सरकारी मशीनरी का उपयोग करके,
हाँ हाँ हाँ। आप राहुल गांधी क्यों नहीं बोलते हैं? राहुल पंडित राहुल गांधी क्यों बोलते हैं?
तो आपको काहे मिर्ची लग रही है? हम पंडित राहुल गांधी बोल रहे हैं या क्या बोल रहे हैं, वो हमारी मर्जी है।
हाँ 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 हाँ
मैं ब्राह्मण हूँ, मैं तो नामकरण भी करता हूँ, शादी करवाता हूँ और श्राद्ध भी करवाता हूँ, तो हमारी मर्जी।
हाँ हाँ
हम तो उनकी शादी भी करवाना चाहते हैं, हम तो उनका नामकरण कर दिए हैं, तो उसमें क्या दिक्कत आपको हो रही है?
हाँ हाँ। तो चौबीस
बीजे बीजेपी आरएसएस की का मैं श्राद्ध करवाने वाला हूँ, तो क्या दिक्कत है बताइए?
हाँ हाँ। तो 24 का चुनाव आने वाला है उससे पहले ईडी सीबीआई की तमाम नेताओं पर छापेमारी हो रही है। सवाल ये उठता है हाँ
होने दीजिए, होने दीजिए। इस देश की जनता समझ रही है कि 32 करोड़ और गौतम ADANI का की खिलाफत करने वाली अखिल भारतीय CONGRESS पार्टी के नेताओं को नरेंद्र दामोदर दास MODI उर्फ राजा बाबू या मोहन भागवत या अमित शाह जी, ये तमाम लोग जो है प्रताड़ित करेंगे।
हाँ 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 हाँ
तो जनता जान रही है कि हमें और इस देश का विकास जो हुआ है, जो इस देश ने तरक्की की है, उसका जो उसका नाश कर रहे हैं, विनाश कर रहे हैं।
हाँ। तो नौ साल में तरक्की नहीं हुई है देश की आप कह रहे हैं।
हाँ हाँ इसीलिए तो 80 करोड़ 80 परसेंट जनता पाँच किलो राशन पर यानी पेटवे पे निर्धारित है।
हाँ हाँ हाँ।
जनता इस करे कि जगत में पेटवे है प्रधान।
राशन को ही लेके तो जनता वोट दे रही है बीजेपी को।
भाई साहब, अभी पांच स्टेट में पता चला, कर्नाटक हिमाचल में पता चल गया ना, ये पांच जो राज्यों में चुनाव होगा तीन तारीख को
हाँ। हम्म।
गाएँगे गाना भाजपाई नेता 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 नहीं नेता।
हाँ हाँ हाँ
गाएँगे गाना कि भरतपुर लूट गई ओ मोरी अम्मा।
हाँ।
यही गाना चलेगा।
जनवरी में राम मंदिर का उद्घाटन करने वाले हैं हिंदू, तो सब बीजेपी की तरफ चला जाएगा, तो फिर तमाम लोग पहुंचेंगे, करोड़ों की संख्या में लोग पहुंचेंगे वहां पर।
हिंदू हिंदुज्म ही हिंदू जो हिंदुज्म ये बताइए इस, इस देश में मूर्खों की कमी कभी रही है?
हाँ। मतलब आप कहना चाह रहे हैं हिंदू मूर्ख हैं?
मैंने ये तो नहीं कहा।
फिर?
मैंने कहा कि इस देश में जब चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, गांधी, पंडित नेहरू स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई लड़ रहे थे, तो इस देश में एक आरएसएस संस्था थी 1925 में बनी।
हाँ। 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 हाँ।
वो जानते हैं क्या कर रही थी?
हाँ।
अंग्रेजों की चाटुकारिता और दलाली कर रही थी और स्वतंत्रता आंदोलन के अनुयायियों का अंग्रेजों के लिए जासूसी कर रही थी।
हाँ। हाँ।
चंद्रशेखर आज़ाद की की जासूसी करने वाला एक तिवारी, वो भी ब्राह्मण था।
हाँ। हम्म।
तो देखिए, चोर, बेईमान, उचक्का, चीटर, फ्रॉड की कोई बिरादरी नहीं हुआ करती।
हाँ।
अब मैं बता दूं कि इस देश का जवान हो या पुलिसमैन हो, ये लोग अपनी ड्यूटी करते हैं, अपनी रोजी रोटी कि भैया सरकार की बात नहीं मानेंगे तो हमारी रोजी रोटी चली जाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो कुल मिलाकर के मैं यही कहूँगा कि जब नाश मनुष्य पे छाता है, पहले विवेक मर जाता है।
हाँ। मतलब आप सीधा कहना चाह रहे हैं, जो आपने अभी उदाहरण दिया सिपाहियों का, पुलिसकर्मियों का, जवानों का, तो ईडी सीबीआई का सरकार के दबाव में रह के काम कर रही है, वो तो निष्पक्ष काम करेगी ना।
किसने कह दिया? संजय मिश्रा इनके रिश्तेदार थे।
हाँ।
अभी तो कह रहे हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया गुजरात के दामाद हैं।
हाँ।
गुजरात के किसी एक राजघराने का दामाद होंगे, इन्होंने तो पूरे गुजरात का दामाद बना दिया।
हाँ। हाँ।
समझ गए?
हाँ।
ये गुजरात के दामाद बना दिए गए।
हाँ।
चेतक की माँ भी गुजरात से थी।
हाँ।
अब सबसे बड़ी ये है कि इस देश की जनता इस देश के राजा बाबू से पनाह मांगना चाहती है।
हाँ।
मैं देश की जनता से आप लोगों के चैनल के मार्फत हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूं कि आप लोगों को देश का जो पीएम पढ़ा लिखा होना चाहिए, नेक दिल इंसान होना चाहिए।
हाँ। मतलब आप सीधा कहना चाह रहे हैं प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं है?
आप सुनते जाइए, राजा बाबू कह दिया तो बाकी कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ। हाँ।
राजा बाबू में सब समाहित है।
हाँ।
हाँ, उसमें ये अनपढ़ जाहिल नहीं कहने की आवश्यकता। तो कृपया पढ़े लिखे ईमानदार नेक दिल इंसान, विश्व के चुनिंदा नेताओं में शुमार पंडित राहुल गांधी को ही अपना पीएम चुना।
तो ये थे हमारे साथ चतुर्वेदी जी, जिन्होंने कहा है कि आप पढ़ा लिखा नेता चुने, जो अच्छा दिल वाला हो उसको नेता चुने, राहुल गांधी को नेता चुने। तो आप इनकी बात से कितना सहमत है, मैं ज़रूर बताइएगा।